नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। साथ ही साथ दोस्तों, आप हमारी वीडियोस को पूरा देख रहे होंगे और यहां से मिलने वाले डीप एनालिसिस और बेस्ट प्रेडिक्शन की दम पर शानदार विनिंग कॉम्बिनेशन आप यहां से सेट कर पा रहे होंगे। तो दोस्तों, इसी उम्मीद के साथ एक बार फिर हम आपके लिए इस वीडियो में लेकर आए हैं fan code E C S T ten tournament के उनतीसवें और तीसवें मुकाबले को लेकर। दोस्तों, ये दोनों ही मुकाबले भारतीय समय अनुसार रात साढ़े नौ बजे और दोस्तों दूसरा जो अगला मुकाबला होने वाला है वो रात को बारह बजे से खेला जाना है। ये दोनों ही मुकाबले एनसीटी और एसएलएल दोनों ही टीमों के बीच में खेले जाने हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपके लिए एक बार फिर दस हज़ार रुपये का फ्री गिव अवे लेकर आए हैं। ये गिव अवे आपको कैसे मिलेगा? तो दोस्तों, हमारे द्वारा पूछे गए दो क्वेश्चंस के आपको सही सही आंसर देना है और सही सही दोनों आंसर देने वाले विजेता को दस हज़ार रुपये की ये प्राइज़ मनी सीधे उसके खाते में जमा कर दी जाएगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में हेड टू हेड और ग्रैंड लीग दोनों ही प्रकार की टीमें बनाने के लिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दोनों ही टीमों के अब तक के टूर्नामेंट में किस प्रकार के परफॉर्मेंस रहे हैं, किस प्रकार से ये टीमें खेली हैं। दोस्तों, इसकी बात करने से हमें फ़ायदा ये मिलता है कि हम आसानी से टीम का कॉम्बिनेशन सेट यहाँ से कर सकते हैं। यानी दोस्तों, किस प्लेयर, किस टीम के प्लेयर्स को हमें ज़्यादा खिलाना है और किस टीम के प्लेयर्स को हमें यहाँ से कम लेना है और कौन से बॉलर कौन से बल्लेबाज को हमें यहाँ से फोकस करना है। तो दोस्तों, सबसे पहले अपन बात करते हैं दोनों ही टीमों के अब तक के परफॉर्मेंस के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं अपन एनसीटी टीम के बारे में। तो टूर्नामेंट में अभी तक दस मुकाबले ये खेल चुके हैं दोस्तों। दस मुकाबलों में छः मुकाबलों में ये जीते हैं और चार मुकाबलों में इन्हें हार का सामना करना पड़ा है। और दोस्तों, ये छः मुकाबले जीते हैं, इन्हीं के कारण है कि दोस्तों ये पॉइंट्स टेबल में सेकंड नंबर पर बनी हुई है। वहीं अगर बात करें एसएलएल यानी श्रीलंका लॉयंस के बारे में, तो दोस्तों अभी तक ये आठ मुकाबले खेल चुकी है, जिनमें से पाँच मुकाबले जीते हैं और तीन मुकाबलों में इन्हें हार मिली है। और यही कारण है कि तीसरे नंबर पर ये पॉइंट्स टेबल में बनी हुई है। दोनों ही टीमें दूसरे और तीसरे नंबर पर हैं, यानी कि दोस्तों मुकाबला एकदम कड़ा होने वाला है, कांटे का मुकाबला हमें यहाँ देखने को मिलने वाला है। दोस्तों, अब बात करते हैं दोनों ही टीमों के सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन से। दोस्तों, यहाँ पर बात करें एनसीटी के आबिद अली के बारे में, तो दोस्तों जैसा शुरुआत के जो मुकाबले हुए थे, यानी कि दोस्तों इनने दस मुकाबले खेले हैं, तो शुरुआत के सात से आठ मुकाबले हुए थे, इसमें इस बल्लेबाज ने चौथे नंबर पर बैटिंग की थी और जो भी स्कोर इन्होंने किया है वो यहीं से किया है। बाकी अभी पिछले दो से तीन मुकाबलों में ये नवे नंबर पर बैटिंग कर रहे हैं। दोस्तों, हो सकता है टीम प्रमोट कर रही हो नीचे के बल्लेबाजों को। वहीं बात करें तो चौथे नंबर पर अगर ये बैटिंग कर रहे हैं तो निश्चित तौर पर हम इन्हें टीम में रखने वाले हैं। दस मैचों में दोस्तों एक सौ रन इसी टूर्नामेंट में इनके बल्ले से निकले हैं और इसमें 28 रन की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है। ध्यान रहे ये विकेट कीपर सेक्शन में है तो बॉलिंग भी ये नहीं करते हैं। इसके अलावा हम बात करने वाले हैं दोस्तों नालिन पथराना के बारे में। आठ परसेंट लोगों ने इन्हें सेलेक्ट किया है। टीम के कैप्टन होने के साथ साथ ये चौथे नंबर पर बैटिंग करने आते हैं और अभी तक इनके द्वारा खेले गए आठ मुकाबलों में इकतालीस रन इनके बल्ले से निकले हैं, जिसमें 21 रनों की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है। लेकिन आपको बता दें ये दोस्तों प्रॉपर कीपर नहीं है, ये बीच बीच में ओवर भी फेंकने आते हैं। यानी कि दोस्तों अभी तक आठ मुकाबलों में ये पाँच ओवर फेंक चुके हैं और वहाँ से एक विकेट निकाल कर टीम को इन्होंने दिया है। इसके अलावा बात करें दोस्तों सचित्रा थरंगा के बारे में, तो टीम के लिए दोस्तों ये ओपन करने आए हैं और हर मैच में इन्होंने ओपन किया है और सात मैचों में खेले हैं अभी तक, जिनमें 85 रन यानी पचासी रन अभी तक किए हैं, उनमें बत्तीस रनों की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है। दोस्तों आपको बता दें जो प्लेयर जैसे जैसे थरंगा है हंड्रेड परसेंट टीम के लिए ओपन कर रहा है, तो ऐसे प्लेयर्स को आप ग्रैंड लीग में आसानी से कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। और दोस्तों बात करें अपन हेड टू हेड लीग में, तो जहाँ से आपके पास दोस्तों आबिद अली और दोस्तों बात करें तो तरंगा आपके लिए शानदार ऑप्शन हो सकते हैं। और दोस्तों जैसा कि हम हेड टू हेड टीम के लिए खास तौर पर बता दें तो विकेट कीपर एक, बल्लेबाज तीन, चार ऑलराउंडर और तीन बॉलर्स को लेकर हम टीम बनाने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों हमारे द्वारा जो एनालिसिस देखा गया है उसमें ऑलराउंडर्स आपको सबसे ज़्यादा मिलने वाले हैं, क्योंकि जो भी टीम अभी तक जीती जाती है सबसे ज़्यादा, ग्रैंड लीग की टीम की बात करें चाहे दोस्तों हेड टू हेड टीम की बात करें या प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करें, तो दोस्तों हमें दिखाई देता है टीम में चार ऑलराउंडर्स हमेशा रहते हैं। जो ड्रीम टीम सामने आती है मैच होने के बाद उसमें चार ऑलराउंडर्स हमें दिखाई देते हैं और यही कारण है कि हम ऑलराउंडर्स को यहाँ से चार खिलाने वाले हैं। यानी दोस्तों अब विकेट कीपरिंग की हमारी बात हो चुकी है, जो कि हमने ग्रैंड लीग में आपके लिए बताया है। थरंगा का आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन और आबिद अली दोनों ही आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के शानदार ऑप्शन हो सकते हैं। अब बात करते हैं दोनों ही टीमों के विकेट दोस्तों बल्लेबाजों के बारे में। दोस्तों यहाँ पर बात करें तो अपन सबसे पहला नाम आपको जो दिख रहा है प्रियदाद लियांगना का। दोस्तों ये छठवें और सातवें यानी मिडिल ऑर्डर के ये बल्लेबाज हैं। इन्होंने अभी तक पाँच मुकाबले खेले हैं और साठ रन ये अभी तक बना चुके हैं, जिसमें दोस्तों तैंतालीस रनों की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है। यानी कि दोस्तों जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है कम परसेंट लोगों ने इन्हें सेलेक्ट किया है, तो अभी के लिए हेड टू हेड टीम में हम भी इन्हें थोड़ी देर के लिए ड्रॉप करने वाले हैं, क्योंकि हमें यहाँ से तीन प्लेयर उठाने वाले हैं और तीन प्लेयर ही दोस्तों हम परफेक्ट यानी कि सबसे ज़्यादा परफॉर्मेंस करने वाले प्लेयरों को हम देखने वाले हैं। इसके बाद दोस्तों बात करें अपन नीरज तिवारी के बारे में, तो सैंतालीस परसेंट लोगों ने इन्हें इसलिए सेलेक्ट किया है क्योंकि टीम के लिए ये ओपन करने आते हैं। और दोस्तों तीन मुकाबले अभी तक इन्होंने खेले हैं, जिनमें तेईस रन इन्होंने के बल्ले से निकले हैं 22 रन इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है। और अच्छी बात यह है तीनों मुकाबलों में ये चार ओवर फेंक चुके हैं, वह दो विकेट टीम के लिए निकाल कर इन्होंने दिए हैं, यानी बल्ला नहीं तो दोस्तों बॉलिंग से ये परफॉर्मेंस करके दे रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों अब बात करते हैं अपन बी एल सी एस कुमारा के बारे में, जो कि टीम के लिए ओपन करने आ रहे हैं। 92% लोगों ने सिलेक्शन को किया है क्योंकि टीम के लिए ओपन करने आ रहे हैं, बॉलिंग ये प्लेयर नहीं करता है। और बात करें तो सात मुकाबले खेले हैं, एक सौ सत्ताईस रन इनके बल्ले से निकले हैं, जिनमें दोस्तों छप्पन रनों की यानी एक फिफ्टी ये लगा चुके हैं। सबसे बड़ी पारी इनकी यही है। तो दोस्तों अभी तक हम बात कर रहे थे बल्लेबाजों के बारे में, तो दोस्तों अगला नाम आता है अपना सी सडान के बारे में बात करेंगे, यानी दोस्तों चमाल सदन के बारे में बात करें तो टीम के लिए तीसरे नंबर पर ये बैटिंग करने आते हैं। आठ मैचों में एक सौ चवालीस रन इनके बल्ले से निकले हैं, अड़तालीस रनों की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है। और बॉलिंग की बात करें तो आठ मैचों में बारह ओवर ये फेंक चुके हैं और वहाँ पर दोस्तों चार विकेट निकाल कर टीम के लिए इन्होंने दिए हैं। यानी कि दोस्तों बात करें तो बल्लेबाजी के साथ साथ बॉलिंग में भी काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस ये कर रहे हैं। निश्चित तौर पर दोस्तों ये हमारी टीम का शानदार पिक रहने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें अपन रोशन श्रीवर्धने के बारे में, 25% ही लोगों ने इन्हें सेलेक्ट किया है क्योंकि पाँचवें नंबर पर बल्लेबाजी तो आ रही है पर बल्ले से कम इनके रन निकले हैं, यानी आठ मैचों में 67 रन ही इनके बल्ले से निकले हैं, जिनमें 21 रनों की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है। और अच्छी बात यह है कि आठों मैचों में ये एवरेज यानी कि एक ओवर पर मैच में फेंक रहे हैं और आठ मैचों में आठ ओवर फेंकने के साथ ही दोस्तों ये दो विकेट टीम के लिए निकाल कर दे चुके हैं। इसके अलावा दोस्तों अब बात करें अपन एस हुसैन के बारे में, जिनका नाम है दोस्तों शकावत हुसैन। तीन परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है। हालांकि बैटिंग छठवें नंबर पर करने आ रहे हैं, लेकिन बल्ले से कोई खास रन नहीं है। दस मैचों में चौहत्तर रन बल्ले से निकले हैं, बाईस रन की सर्वश्रेष्ठ पारी है और ये बॉलिंग नहीं करते हैं। तो हेड टू हेड टीम में तो हम इन्हें ड्रॉप करने ही वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों अब अपन बात करने वाले हैं, एक बल्लेबाज अपन से ऊपर छूट गया है जिसका नाम है दोस्तों रोमन मजुमदार। दोस्तों रोमन मजुमदार के बारे में बात करें तो पिछला मुकाबला इनको नहीं खिलाया था। दोस्तों बात करें पिछला मुकाबले में इन्हें प्लेइंग नहीं मिली, टीम ने इनको आराम दिया था और जो पाँचवें नंबर पर बल्लेबाजी करता है। यदि इस मुकाबले में खेलते हैं तो आप इसे आसानी से पिक कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों नौ मैच ही खेले हैं, पिछला मुकाबला नहीं खेला, यानी अभी तक नौ मुकाबले ये खेल चुके हैं और 200 रन दोस्तों टोटल 200 रन इनके बल्ले से ये निकाल चुके हैं। एक उनचास रन की नॉट आउट पारी इनकी सबसे बड़ी पारी है। और बात करें तो चार में चार ओवर में इन्होंने हाथ आजमाए हैं, वहाँ पर दो विकेट भी निकाल कर दिए हैं। यदि ये टीम में खेलते हैं तो निश्चित ही आपको अभी तक शानदार तीन बैट्समैन, परफेक्ट बैट्समैन जो होते हैं वो आपको यहाँ से मिल गए हैं। और दोस्तों बात करें बैट्समैन में अपन कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में ग्रैंड लीग के लिए जैसा कि हमने आपको भी बताया दोस्तों, जो भी बल्लेबाज पहले और दूसरे नंबर पर बैटिंग कर रहा है, फर्स्ट डाउन बैटिंग कर रहा है, तो आप इन्हें आसानी से कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। और दोस्तों ऐसा आप तभी करें जब कम से कम पाँच से छः टीमें आप ग्रैंड लीग की बना रहे हैं, क्योंकि दोस्तों आगे जो ऑलराउंडर्स आने वाले हैं इनमें हमें काफ़ी ऐसे प्लेयर मिलने वाले हैं जिन्हें हम कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। और दोस्तों ऐसा ही कुछ हमें बॉलिंग में भी मिलने वाला है। लेकिन दोस्तों अब आगे बढ़ने से पहले आपको जो दस हज़ार रुपये का प्राइज़ मनी है ना, उसके दो क्वेश्चन आपसे पूछ लेते हैं। साथ ही साथ आपको फॉर्मेट समझा देते हैं किस फॉर्मेट से आपको आंसर देना है, और छोटी छोटी दो तीन सावधानियाँ हैं वो भी आपको हाल ही हाल में समझाते चले जाते हैं। सबसे पहले दो क्वेश्चन की हम बात करें तो दोस्तों पहला क्वेश्चन, पहली इनिंग का दूसरा विकेट। दोस्तों एक बार फिर ध्यान से सुन लीजिए, पहली इनिंग का दूसरा विकेट कौन से ओवर में गिरने वाला है, पहली इनिंग का दूसरा विकेट। वहीं अगर दूसरे क्वेश्चंस की बात करें तो दोस्तों सेकंड इनिंग को क्या टारगेट मिलने वाला है, दोस्तों सेकंड इनिंग को क्या टारगेट मिलने वाला है। दोनों ही आसान से सवालों के आप जवाब दे दें, तुरंत ये जवाब दे दें दोस्तों। और इसके लिए जो हम आपको फॉर्मेट समझाने वाले हैं इसी फॉर्मेट के आधार पर आपको आंसर करना है। यदि आप इस फॉर्मेट के आधार पर आंसर नहीं करते हैं तो आपके सही आंसर निकलने के बावजूद आपके ये आंसर अमान्य घोषित कर दिए जाएंगे। नॉर्मल सा फॉर्मेट है, आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहां पर लिखना है Fantasy Winning 11। दोस्तों जो कि हमारे चैनल का नाम है, आपको लिखना है Fantasy Winning 11। इसके अलावा दोस्तों आपको लिखना है NCT vs SLL, यानी कि जो मैच है इसको यहाँ पर मेंशन करना है। और दोस्तों तीसरी सबसे महत्वपूर्ण बात जो कि दोस्तों आज दो मुकाबले हैं, जैसे कि हमने आप ये वीडियो है उनतीस और तीसवें मुकाबले के लिए, या आप ये कह सकते हैं दिन का पहला और दूसरा मुकाबला। तो आपको यहाँ मैच को मेंशन करना है, या तो आप मैच नंबर एक डाल दें या मैच नंबर उनतीस डाल दें। दोस्तों ये आपको डालना है, मेंशन करना है। यदि आप इसके लिए पहले मैच के लिए कमेंट कर रहे हैं तो आपको ये करना पड़ेगा, और दूसरे के लिए कमेंट कर रहे हैं तो मैच नंबर दो डालकर आप तीस, तीस नंबर का मैच डाल सकते हैं। इसके बाद एक नंबर डालिए, आंसर कर दीजिए, और दो नंबर डालिए, आंसर कर दीजिए। इसी फॉर्मेट के आधार पर आंसर करना है। और यदि आपको दोनों आंसर करना है तो आपको दो कमेंट करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, आप इसी में इंटर मारिए और ऐसा कैसा फॉर्मेट, तो दोस्तों ऐसा कैसा फॉर्मेट इसके नीचे दोबारा चालू कर सकते हैं, यानी कि आपको फिर लिखना पड़ेगा Fantasy Winning 11, दोनों ही मैचों को, दोनों ही टीमों का मैच और मैच नंबर दो डालकर इसी के नीचे आप वो कमेंट कर सकते हैं। या फिर दोस्तों नॉर्मल बात है, आप यहाँ से एक और दो दोनों लिख सकते हैं, लेकिन आपको हमारे, हमको मालूम चलना चाहिए कि कौन से मैच के लिए आपने मेंशन किया है। या तो आप एक और दो इसी में लिख दें और दोनों के आंसर एक दो करके फिर एक दो कर दें, तो दोस्तों आपके लिए ये फॉर्मेट फिक्स रहेगा। और इसके अलावा दोस्तों मतलब क्लियर बात यह है कि हमको दोस्तों समझ में आना चाहिए कि आप किस मैच के लिए आंसर कर रहे हैं और एक बार में हमें समझ में जाए।
इसके अलावा दोस्तों बात करें सावधानियों के बारे में तो सबसे पहली सावधानी तो दोस्तों जो फॉर्मेट की हमने बताई वो होने वाली है, और दूसरी सावधानी मैच के स्टार्ट होने से पहले आपको कमेंट करना है। यदि दोनों मैचों के लिए कर रहे हैं तो आपको दोस्तों, यदि आप ऐसा भी करना चाहते हैं कि अलग-अलग कमेंट करना चाहते हैं तो दोनों टीम दोनों मैचों में तो आप वो भी कर सकते हैं, लेकिन मैच के स्टार्टिंग होने से पहले आपको करना है और मैच को मेंशन जरूर करना है। इसके अलावा तीसरी सावधानी कि दोस्तों आपको जो कमेंट करना है वो आंसर संबंधित आपको एक ही कमेंट करना है। यदि आप एक कमेंट करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, किसी और प्रकार के कमेंट आपको नहीं करना है। और इसके अलावा तो सावधानी यही है किसी प्रकार का एडिट आपको कमेंट करने के बाद नहीं करना है, क्योंकि वहाँ पर दोस्तों एडिट आप करते हैं तो वो मेंशन हो जाता है और दोस्तों आप पकड़े जाओगे। तो दोस्तों अब बात करते हैं अपन ऑलराउंडर्स की grand league head to head के लिए किस प्रकार के प्लेयर हमें यहाँ से खिलाने हैं। सबसे पहले बात करते हैं अनवर हुसैन के बारे में। छठवें नंबर पर ये बल्लेबाजी करने आ रहे हैं और लगातार प्रॉपर दो थोड़े थोड़े ये रन बना रहे हैं छः बार छः मैचों में। दोस्तों बात करें छठवें नंबर पर बल्लेबाजी करने आ रहे हैं और चार बार अभी तक ये नॉट आउट लौट कर आए हैं। दस मैचों में 69 रन इनके बल्ले से निकले हैं, 21 रनों की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है। दोस्तों मेरे हिसाब से ये बैटिंग के हिसाब से तो अपन टीम में नहीं लेंगे, लेकिन अब इनके ही बात करें बॉलिंग डिपार्टमेंट की। दोस्तों पंद्रह ओवर आठ मुकाबलों में फेंक चुके हैं, यानी एक हिसाब लगाएं तो दो अपना स्पेल ये पूरा ख़त्म कर रहे हैं और आठ विकेट निकाल कर टीम के लिए दिए हैं। यानी कि दोस्तों बल्ले और गेंदबाजी दोनों से ये कमाल कर कर हमको देख रहे हैं, दे रहे हैं। इसके बाद दोस्तों बात करें अपन इफ्तिकार जन्म के बारे में, 95% लोगों ने लिया है क्योंकि फर्स्ट डाउन ये बैटिंग करने आते हैं। इसके अलावा दोस्तों दस मैचों में छियासी रन इनके बल्ले से निकले हैं और उनतीस रनों की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है। और दोस्तों बात करें दस मैचों में उन्नीस ओवर, यानी कि पर मैच में अपने दो ओवर ख़त्म करके जाते हैं और वहां पर दस विकेट अभी तक ये निकाल कर दे चुके हैं। इससे अच्छा कैप्टन और क्या होने वाला है दोस्तों। बॉलिंग के साथ साथ बैटिंग में भी परफॉर्मेंस कर रहा है। तीसरे नंबर पर बैटिंग करने आता है, यदि रन करके जाता है तो निश्चित तौर पर हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा बोनस ये बल्लेबाजी दिलाने वाला है। और दोस्तों बॉलिंग में तो विकेट हमको लेकर दे ही रहा है। इसके अलावा बात करें दोस्तों दीनूबान पथराना के बारे में तो पाँचवें नंबर का ये सितारा दोस्तों छः मैचों में चौवन रन मात्र बना पाया है। लेकिन बात करें पाँचों मैचों में एक एक ओवर के एवरेज स्कोर के एक एक ओवर के दोस्तों टीम मतलब मैच का पर एक मैच में एक ओवर के एवरेज से एक विकेट ये निकाल चुके हैं, यानी पाँचों मैचों में पाँच ओवर इन्होंने फेंके हैं और एक विकेट ये निकाल कर टीम के लिए दिए हैं। वहीं अगर बात करें दोस्तों फैजल मियाँ के बारे में अस्सी परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है। दोस्तों कुछ मुकाबले जो बता रहे थे लास्ट के जो मुकाबले थे उन्होंने उनमें इन्होंने सेकंड नंबर पर बैटिंग की है। हालांकि इनका बैटिंग का जो फिक्स ऑर्डर रहता है वो सात से आठवें नंबर पर इनका रहता है, लेकिन जैसा कि हमने आपको बताया कि कुछ मैचों में टीम नीचे के बल्लेबाजों को ऊपर प्रमोट कर रही है तो उस चक्कर में दो नंबर पर ये बैटिंग करने आ रहे हैं और दस मैचों में पैंसठ रन इनके बल्ले से निकले हैं और जो अट्ठाईस रन सबसे बड़ी इनकी पारी है वो दूसरे नंबर पर बैटिंग करने के साथ ही आई है। बात करें बॉलिंग की तो पंद्रह मैचों में सात विकेट ये टीम के लिए निकाल कर दे चुके हैं, यानी कि दोस्तों ये हमारे लिए शानदार पिक होने वाले हैं। आप कैप्टन वाइस कैप्टन की हम इन्हें सलाह बिल्कुल भी नहीं दे रहे हैं। दोस्तों इसके अलावा एक और प्लेयर यहाँ पर बतरा बच रहा है जिसका नाम है दोस्तों राशिदुल हसन। दो परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है दोस्तों टीम के लिए ओपन किए इन्होंने पिछले एक मुकाबले में, लेकिन आठ मैचों में दोस्तों मात्र चालीस रन बनाए हैं, तो बल्ले बॉलिंग में कोई खास होने वाले नहीं हैं। बात करें तो पाँच ओवर में एक ही विकेट निकाले हैं, यानी कि आप ड्रॉप भी इनको कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें बॉलर्स के बारे में तो यहाँ पर बिलाल खान, दोस्तों बिलाल हुसैन आपको दिखाई दे रहे होंगे सबसे पहले नंबर पर तो नहीं है, लेकिन दोस्तों हम आपको आगे बताने वाले हैं। दोस्तों बिलाल हुसैन की बात करें तो 62 परसेंट लोगों ने इन्हें सेलेक्ट किया है। चौथे नंबर पर इन्होंने अभी हाल ही में कुछ मैचों में बल्लेबाजी की है, इसलिए इनका स्कोर आठ मैचों में साठ रन पहुँच चुका है, चौंतीस रन की इनकी सर्वश्रेष्ठ पारी है। वहीं पंद्रह ओवर फेंक कर तीन विकेट भी टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। दोस्तों इस पर जोर हम इसलिए दे रहे थे क्योंकि अभी पिछले एक दो मुकाबलों में ये ऊपर बैटिंग करने आए हैं, जैसा कि हम आपको बता रहे हैं, और वहाँ ये बल्लेबाज से बॉलिंग से तो ठीक है दोस्तों, बैटिंग में भी ये स्कोर कर कर टीम के लिए दे रहे हैं। इसके अलावा अपन अब बात करें अपन कमाल रियाज के बारे में, लगभग 93 परसेंट लोगों ने सेलेक्ट इनको किया है। आठ मैचों में 16 ओवर फेंकने के बाद 12 विकेट टीम के लिए निकाल कर दिए हैं, यानी कि दोस्तों आपके लिए ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन का शानदार प्लेयर यहाँ से आप ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें यहाँ पर तोमल अनिमूल के बारे में, तो दोस्तों तोमल अनिमूल की यहाँ पर अपन अब बात करने वाले हैं। तोमल अनिमूल 80 परसेंट लोगों ने इन्हें सिलेक्ट किया है। दस मैचों में पंद्रह ओवर फेंकने के साथ आठ विकेट निकालकर टीम के लिए इन्होंने दिए हैं। दस मैचों में पंद्रह रन और आठ विकेट निकालकर टीम के लिए इन्होंने अभी तक दिए हैं। इसके अलावा बात करें दोस्तों सोमन कुमारा के बारे में, एक परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है क्योंकि तीन मैचों में तीन ओवर फेंकने के साथ ही एक विकेट इनको मिला है। लेकिन दोस्तों हम अब जिसकी बात कर रहे हैं वो प्लेयर बहुत शानदार है, जिसका नाम है दोस्तों रोमन जयाकोडी। दोस्तों रोमन जयाकोडी की यहाँ पर बात करें, रोमन जयाकोडी की 87 परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है। आठ मैचों में दस ओवर, आठ मैचों में दस रन ये बना चुके हैं। बल्लेबाजी की यहाँ पर कोई खास बात नहीं है, लेकिन आठ मैचों में पंद्रह ओवर फेंकने के बाद नौ विकेट टीम के लिए इन्होंने निकाल कर दिए हैं। तो ये प्लेयर भी यदि प्लेइंग मिलती है तो आपके लिए है ग्रैंड लीग में शानदार पिक रहने वाला है। दोस्तों यदि आपको हमारा एनालिसिस अच्छा लगा है, प्रेडिक्शन आपको ठीक लगा है, प्लेयर स्टेट्स की दोस्तों प्लेयर स्टेट्स के दम पर आप अच्छी टीम कॉम्बिनेशन सेट कर पा रहे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर दे दें। दोस्तों कमेंट करके बताएं आपको हमारा प्रेडिक्शन एनालिसिस प्लेयर स्टेट्स कैसे लगे। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।